हेलो दोस्तों, Raj Halwai recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएँगे फिक्की मट्ठी। तो फिक्की मट्ठी बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामान चाहिए ये हम आज को दिखाते हैं। तो ये पहले मैदे वाली कढ़ाई है हमारी। तो मैदे वाली कढ़ाई में पहले हम पानी ऐड करेंगे। पानी ये पाँच किलो मैदे का हमने पानी ऐड करना है। तो ये साढ़े सत्रह सौ ग्राम पानी हमारा है। ये हमने साढ़े सत्रह सौ ग्राम पानी ऐड कर दिया है। उसके बाद में हम इसमें घी डालेंगे। तो घी डालेंगे हम एक के जी, एक के जी हम घी डालेंगे। जो हम बर्तन से डाल रहे हैं वो छः सौ ग्राम की है। और ये हमने एक के जी जो है घी ऐड कर दिया। उसके बाद में एक चम्मच हमने बेकिंग पाउडर ऐड करना है। तो ये बेकिंग पाउडर हमने एक के एक चम्मच ऐड कर दिया है। उसके बाद में इसको घोल लेंगे अच्छी तरह, जो मसाला है इसमें पानी में अच्छी तरह मिल जाएगा। उसके बाद में हम डालेंगे मैदा। इसमें हम मैदा ऐड करेंगे। ये फाइव के जी मैदा है, मतलब पाँच के जी हमारा जो है मैदा है। ये मैदा इसको हम ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छी तरह गूंद लेंगे। ये नाप तोल के पानी और घी पड़ गया है। अब उतना ही टाइट रहेगा जितना हम चाहते हैं। ये टाइट मैदा होता है जिसकी साइडें जो मट्ठी बनाने से फटती हैं, थोड़ी साइडें हल्की सी फटी होती हैं, तब हमारी मट्ठी का आकार बढ़िया लगता है। अगर साइडें ना फटी हों तो मट्ठी नहीं लगता है, फिर वो पूरी सेब लगती है। इसलिए बिल्कुल टाइट मैदा से बेलने से मट्ठी की मट्ठी की जो आकार है साइडों में फट जाती है। और इस तरह हम मैदा गूंद लेंगे। बिल्कुल पानी नाप तौल के घी हमने सारा डाला है। और इस तरह हम मैदा जो है गूंद लेंगे। तो ये मैदा हमारा गूंद के तैयार हो गया है। उसके बाद में हम ये लिफाफे में थोड़ी देर के लिए रख देते हैं। इसमें मैदा थोड़ा सा सेट हो जाता है, या आप अपने घर में कपड़े या पोने से भी ढक सकते हो। तो कपड़े पोने से हमारे पास नहीं, हम लिफाफे में रख देते हैं। लिफाफे में ये मैदा सेट हो जाता है। इसको दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देते हैं, बंद कर देते हैं लिफाफा। उसके बाद में हम ये निकालेंगे लिफा अपनी मैदा। तो ये मैदा हमने एक पेड़ी निकाल लिया है। अब इसका हम छोटी-छोटी पेड़ियाँ बनाएंगे। जितने ग्राम की हमें मट्ठी बनानी होती है फिक्की, तो उतने ग्राम की हम इसको काट लेते हैं, चाकू से अपने काट लेते हैं। तो ये देखो, हम ये जो किंगरे वाली हमारी जो मट्ठी साइड में किंगरे बनते हैं वो मट्ठी हमने बनानी है। ये मट्ठी दो सौ ग्राम और ढाई सौ ग्राम की होती है, जिसमें साइडों में किंगरे बनाने पड़ते हैं। वो थोड़ा सा आकार बढ़िया लगता है किंगरे बना के। तो इस तरह पहले पेड़ी बना लेंगे। ये दो सौ ग्राम की पेड़ी हमारी है, ये दो सौ ग्राम की एक मट्ठी बनेगी। तो इस तरह हम पेड़ियाँ बना लेंगे।
तो ये सारी जो है एक दो पेड़ियाँ हम आपको बनाते, बना के दिखाते हैं। इस तरह ये हमारी जो है दो पेड़ियाँ बन चुकी हैं। ये 200 ग्राम की हैं। अब 200 ग्राम की हो या 250 ग्राम की रखनी हो, जितने की रखनी हो उतने की काट सकते हैं आप। छोटी बनानी है, बड़ी बनानी है, उतनी शेप की आप बना काट सकते हो या उतनी शेप की तोड़ सकते हो। तो ये हमारी पेड़ियाँ बन के तैयार हो गई हैं। अब इस तरह हम बेल देंगे इसको। ये देखो मट्ठी हमारी बड़ी साइज़ की है, तो इस तरह हम बेल लेते हैं तो साइडों में थोड़ी फट भी जाती है ये। उसके बाद में ये देखो मट्ठी हमारी दूसरी भी बेल दिया हूँ। तो ये हमारी दूसरी मट्ठी भी बेल के तैयार हो गई है और पहली भी आपको दिखा दिया हूँ। दोनों मट्ठियाँ हमारी तैयार हो गई है। फिक्की मट्ठी अभी दोनों दोनों अंगुल के चुंडियों से हम इसको बिल्कुल साइड अपना किंगरे जार बना देते हैं। थोड़ी सी जो है चुनाई कर देते हैं दोनों उंगली से अपने जो है, दोनों हाथों के उंगलियों से ये दबा दबा के हम बिल्कुल इसको किंगरी बना देते हैं। इसका आकार बिल्कुल बढ़िया लगता है। इस तरह किंगरी बनाने से चुंडियों से पकड़ पकड़ के हम दबा देते हैं अपने हाथ की दोनों हाथों की चुंडियों से पकड़ पकड़ के मैदा एक बाहर से हाथ हाथ कर लेते हैं, एक अंदर से होता है। तो इस तरह हम पकड़ पकड़ के पकड़ पकड़ के बिल्कुल चुंडियाँ बना देते हैं। इस तरह ये न दबा देते हैं तो ये इसका आकार जो है किंगरे वाली बन जाती है, बढ़िया आकार बन जाती है, देखने में भी अच्छा लगता है। तो इसको इस तरह हम ये चुनाई कर दिए, देख लीजिए। इस तरह हमारी जो चुनाई इस तरह हो जाती है, दोनों उंगलियों से चुंडियों से हमारी चुनाई हो जाती है इस तरह। और हमारा ये फिक्की मट्ठी है, इस तरह आप बना सकते हो, छोटी बड़ी जिस साइज़ की आपको बनानी उतनी साइज़ की आप बना सकते हो। ये 200 ग्राम की है। उसके बाद में, उसके बाद में बीच में भी थोड़ा सा ऐसे बना देते हैं तो देखने में मतलब सुंदर लगती है और थोड़ा सा अच्छा लगता है। और ये देखो दो दो चीज़, दो मट्ठियाँ हमने बिल्कुल बढ़िया बना दिया है और इसमें हम छेद कर देते हैं, ये सुआ मार देते हैं या माचिस का डक्का मार सकते हो या कोई तीली मार सकते हो। इस तरह हम ये सारे हम बना के और इसमें हमने सुआ से छेद कर दिया है। अब ये हमारा जो सैंपल मट्ठी है बिल्कुल हम बेल के बिल्कुल बगैर किंगरे वाली भी ये जो हमारी होती है, ये इसको भी बेल दिए हैं हम, बगैर किंगरे वाली भी हम बेल दिए हैं। इसमें कोई किंगरा नहीं बनाना है, कुछ किंगरे वाली हम बनाते हैं, कुछ बगैर किंगरे वाली भी बनाते हैं। तो बिल्कुल सिंपल मट्ठी होती है। और ये छोटी मट्ठी होती है, इसको छोटी साइज़ तोड़ लेते हैं और छोटी साइज़ इसे बेल लेते हैं, जो हमारे व्रत में जो है लेडीजें व्रत में जो है इसको पूजती हैं, वो वो मट्ठी है, ये छोटी साइज़ होती है। तो उसके बाद में हम तलाई करके दिखाते हैं। ये देखो हमने कढ़ाई रख दिया तेल, और तेल में हमारा जो है टेम्परेचर बना हुआ है, और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं होता है, ना ही बहुत कम होता है, तो एक एक हम डालते हैं। चाहे नीचे अपने कढ़ाई में छाननी पड़ी हो तो उस पर डाल सकते हो, नहीं पड़ी है तो एक एक डालना है तो ये पोनी हमने जो अपनी पोनी है चारनी वो बीच में रख देते हैं, उसके ऊपर एक एक डाल देते हैं, वो ऊपर आ जाता है। तो इस तरह हम जो है ऊपर कर, ऊपर आ आ के सारा हम जो है इस तरह छाननी में चुन लेते हैं, लाइन से चुन लेते हैं। ये देखिए हम इस तरह हम चुनाई कर देते हैं, ये लाइन से लगा देते हैं, ये कच्चा कर लेते हैं एक बारी हम, एक एक बारी डाल के हम इसको कच्चा कर लेते हैं। ये हल्का सा जब ऊपर आ गया ये तो इसको उठा लेते हैं और उसके बाद में हम तो इस तरह एक एक हम चुनाई कर लेते हैं। इस तरह हम जो छाननी में लाइन से चुन लेते हैं, उसके बाद में हम इसको इकट्ठा डाल देंगे। ये देख लो हम ये गोल टाइप का बना लिया है। अब हम सारा तेल में इस कढ़ाई में इस इस तरह हम डाल देते हैं, इस तरह हम डाल देते हैं और ये धीरे धीरे सारा ऊपर आ जाता है। तो इस तरह हम गोल टाइप का इसको बना लेते हैं और घुमाते रहते हैं कि चारों तरफ ये हमारा पकता रहे। इस तरह हम इसको घुमाते रहेंगे चाकू से या ये पोनी से, धीरे धीरे हम इसको घुमाते रहेंगे कि हमारा जो नीचे ऊपर जो है, नीचे का ऊपर हो जाया करता है और ऊपर का नीचे हो जाया करता है। उसके बाद में जो थोड़ा लाल हो जाता है तो हम दूसरी तरफ भी इस तरह पलट देते हैं। तो इस तरह ये हमारी भट्टी थोड़ी ज़्यादा फ्लेम पे नहीं, थोड़ी कम ही फ्लेम पे चलती रहती है। और ये हमारा जो है मट्ठियाँ इस तरह फ्राई होती रह के दूसरी बार हम इसे तीन चार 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 पकड़ के जो है पलट देते हैं। उसके बाद में ये बिल्कुल ब्राउन रंग की हो जाती है। जब बिल्कुल ब्राउन रंग की कुछ समय लग जाए है, पंद्रह बीस मिनट से ज़्यादा लग जाता है इसको तलाई में, तो तब बिल्कुल जब ब्राउन हो जाती है तो हम इस तरह हम उठा उठा के ऐसे निकाल लेते हैं। वैसे बड़े बड़े झारने से तो इकट्ठा उठा लेते हैं, लेकिन ये हम थोड़ा थोड़ा उठा के इससे निचोड़ रहे हैं। तो इस तरह हम ये छाननी में रख देते हैं, क्योंकि ये ब्राउन हो चुकी हैं, अच्छी तरह पक चुकी हैं। इस तरह हमारी जो मट्ठियाँ हैं बिल्कुल पक चुकी हैं। ये देखो ब्राउन रंग की हो चुकी हैं। उसके बाद में हम इसको छोटी मट्ठी को हम बताएंगे। छोटी मट्ठी को तो हम इकट्ठा डाल देते हैं कढ़ाई में। ये ये इस तरह हमने डाल दिया। जो हमारा टेम्परेचर है बिल्कुल ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन बहुत कम भी नहीं होता है। तो ये फूल फूल के ऊपर आ जाती हैं। इस तरह छोटी मट्ठी हम फ्राई कर लेते हैं और धीरे धीरे हम ब्राउन कर देंगे। से टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, उसके बाद में हम धीरे धीरे हिलाते हिलाते बिल्कुल ब्राउन कर देंगे। तो ये हमारी छोटी मट्ठी कंप्लीट हो गई है। इस तरह हमारी जो फिक्की मट्ठी छोटी होती है ये बन गई।
इस तरह तैयार हो जाती। तो हमारी मट्ठियाँ सारी तैयार हो गई हैं। ये हमारी छोटी मट्ठी है, उसके बाद में हम आपको बड़ी मट्ठी भी दिखाते हैं। ये हमारी किंगरे वाली मट्ठी है, हमने तैयार कर लिया है। उसके बाद में ये प्लेन मट्ठी जो है हमारा, तो हम उसके बाद हम प्लेन मट्ठी दिखाते हैं। ये हमारी ये बिल्कुल भी प्लेन मट्ठी है, बिल्कुल साइडों में किंगरे नहीं होते हैं। तो बीच वाली हमारी जो ये है, ये किंगरे वाली नहीं है, ये दूसरी है और ये हमारी किंगरे वाली है। तो इसको हम चाशनी लगा देते हैं। ये चाशनी हमारी जो है दो किलो पानी और पाँच किलो शुगर से बिल्कुल उबाला दे लेते हैं। दो किलो पानी डाल के और पाँच किलो शुगर हमने डाल के उबाला दे लिया है और हमारी जो चाशनी है कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद में हम इसको डुबो डुबो के इसमें निकाल देते हैं। डुबो डुबो को बिल्कुल डुबो डुबो के इसको निकाल देते हैं। थोड़ा चाशनी ऑब्जर्व कर देती है। तो ये हमारी जो है किंगरे वाली और फिक्की मट्ठी है, जो ऊपर से चाशनी लगाई जाती है, ये भी मिट्टी बन जाती है। और पहले भी हमने मिट्टी मट्ठी ऐड क्या नाम है, हमने लोड किया है, तो मिट्टी मट्ठी दूसरे तरफ की तरह भी बनती है और इस तरह भी हमारी जो मट्ठियाँ हैं मिट्टी इस तरह भी की जाती हैं, चाशनी ऊपर से लगाई भी जाती है। तो इस तरह हमारी चाशनी जो है तैयार हुई है और हमने इस तरह डुबो के लगा निकाल देते हैं, इसको पोने पे रख देते हैं, निचुड़ जाता है। डुबो डुबो के हम निचोड़ लेते हैं। उसके बाद में इस पर थोड़ा गार्निश भी कर देते हैं हम। तो इसके बाद में हम इस पर कुछ लगाएंगे, गार्निश कर देंगे। तो इसके बाद में ये बर्क हमने लगा दिया, जिससे देखने में अच्छा लगता है। और बर्क के साथ साथ हमने थोड़ा पिस्ता बादाम भी डाल देंगे। तो ये हमारा हमारा पिस्ता बादाम पड़ गया, कटा हुआ हम पिस्ता बादाम डाल देते हैं। तो ये हमारी जो है मट्ठियाँ ये और ज़्यादा बिकती हैं, ये भी बहुत ज़्यादा बिकता है। और दुकान पे हम तो काम ये बना रहे हैं और अच्छी तरीके से हमारी ये जो है किंगरे वाली मट्ठी में ये चाशनी लगा के हमने तैयार कर दिया है। अब हमारी जो मट्ठी है बिल्कुल कंप्लीट है। ये फिक्की मट्ठी और किंगरे वाली को चाशनी लगा के मिट्ठी है। और प्लेन में भी जो ये प्लेन वाली मट्ठी होती है, इसमें भी साइडों में जो किंगरे नहीं होते, इसमें भी हम चाशनी लगा सकते हैं। तो चाशनी में एक मट्ठी ये जो आगे सबसे रखी हुई है, इसमें हम प्लेन मट्ठी में भी चाशनी ने डुबो के बना दिया है।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाली हलवाई वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.